Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, परमानेंट प्लांट के नेम एंड प्राइस आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। कौन सा प्लांट धूप का है, छाया का है, ये भी साथ साथ बताऊंगी। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी, इसलिए पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। फर्स्ट प्लांट हमारा डेफिनबेगिया। डेफिनबेगिया जो प्लांट होते हैं इनकी पत्तियां काफ़ी बड़ी बड़ी रहती हैं और ये नर्सरी में आपको सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ के मिलते हैं। इनकी कई सारी वैरायटी मिलती है, पत्तियों के कलर डिफरेंट डिफरेंट रहते हैं। इनमें लाइट कलर भी मिलते हैं आपको और डार्क कलर भी मिलते हैं और वाइट कलर में की पत्तियों वाला डेफिनबेगिया भी आपको मिलता है। ये प्लांट कटिंग से इजी तैयार होता है, सर्दी हो गर्मी हो हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। आपको इसे बालकनी गार्डन में रखना है जहाँ पर इसे सिर्फ आधा एक घंटे की धूप मिले, ज़्यादा धूप की इसको ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसे थोड़ा बड़े पोट में लगाइए क्योंकि इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है और इसके छोटे छोटे बेबी प्लांट भी निकलते हैं जिन्हें निकाल कर आप न्यू प्लांट अपने तैयार कर सकते हो। दस से बारह इंच के पोट में लगा दीजिए। नेक्स्ट है हमारा sweet potato vine. Sweet potato vine की भी आपको दो तीन तरह की वैरायटी मिलती है। इसमें पैरेट कलर रहता है, पर्पल कलर रहता है, दोनों ही कलर मेरे पास है। और ये प्लांट आपको नर्सरी में सिक्सटी रुपीज़ का मिलता है। ये एक बेल होती है, आप इसे कहीं पर फैला सकते हो, दो तीन घंटे की धूप मिले ऐसी जगह पर भी आप इसको रख सकते हो। Rio plant, Rio only forty rupees का आपको मिलता है और परमानेंट प्लांट है, सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। एक प्लांट से ही आप इसके बहुत सारे तैयार कर सकते हो क्योंकि इसके पास से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। इसे आप हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो, नॉर्मल पॉट में भी लगा सकते हो एंड सिर्फ दो से तीन घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रख दीजिए। बेबी सनरोज, बेबी सनरोज को आप पूरा दिन की धूप में रख सकते हो। छोटी छोटी कटिंग से इजी तैयार होता है, सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहेगा और ओनली फोर्टी रुपीज़ का आपको नर्सरी में ये मिल जाता है। क्योंकि ये एक सकुलेंट है तो इसमें आपको पानी कम डालना होगा। ये हैंगिंग पॉट में लगा हुआ ज़्यादा प्यारा लगता है प्लांट। लोरोपेटलम प्लांट, लोरोपेटलम जो होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट पत्तियां छोटी बड़ी एंड हैंगिंग पॉट में लगा सकते हो इस तरीके की भी। और इन प्लांट को कटिंग से आप इजी तैयार कर सकते हो। ये भी एक परमानेंट प्लांट है और हैज बनाने के लिए ज़्यादातर से यूज़ किए जाते हैं। फोर्टी रुपीज़ से स्टार्ट होकर आपको नर्सरी में वन हंड्रेड तक मिलते हैं। पूरा दिन की धूप को भी बर्दाश्त कर लेते हैं। आप इन्हें बालकनी गार्डन में डेकोरेट के पर्पज़ से रख सकते हो। नेक्स्ट कोलियस, कोलियस जो होते हैं इनको भी रंग बिरंगी पत्तियों की वजह से ज़्यादा पसंद किया जाता है एंड कोलियस आपको ओनली फोर्टी रुपीज़ के मिलते हैं। दो से तीन घंटे की अच्छी धूप मिल जाए आप कोलियस को ऐसी जगह पर रख सकते हो। कोलियस कटिंग से इजी तैयार हो जाते हैं। सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहेंगे। सिर्फ आठ से नौ इंच के पॉट में आप इनको ग्रो कर सकते हो। Mother of thousand plant, mother of thousand जो होता है ये भी एक सकुलेंट प्लांट है और इसकी बहुत सारी वैरायटी होती है। इस प्लांट में से फूल भी निकलते हैं। सकुलेंट है तो आपको पानी कम डालना है और फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ का आपको ये नर्सरी में मिल जाएगा। इसकी एक एक पत्ती से आप न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। इसे आप हैंगिंग पॉट में भी ग्रो कर सकते हो। एक दो तीन घंटे की अच्छी धूप मिल जाए ऐसी जगह पर आप इसको रख दीजिए। नेक्स्ट लोरोपेटलम की ही एक वैरायटी है। इसका जो मेन नाम है हम स्क्रीन पर मेंशन कर देंगे। चाइनीज़ फ्रिंज प्लांट भी बोलते हैं इसको। ये कटिंग से इजी तैयार होता है। इसके ऊपर छोटे छोटे रेड कलर के फ्लावर निकलते हैं। इसे आप पूरा दिन की धूप में रखिए क्योंकि ये इजी से बर्दाश्त कर लेता है। अगर छाया में रखोगे तो फूल नहीं आएंगे, सिर्फ आपको इस पर पत्तियाँ देखने को मिलेंगी। कटिंग से ईजी तैयार होता है और नर्सरी में आपको सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ का ही ये प्लांट अभी आपको मिल जाएगा। मैंने इसको अपनी छत पर रखा हुआ है और काफ़ी अच्छी धूप यहाँ पर इसको मिलती है। नेक्स्ट हमारा विंका या फिर सदाबहार, जो कि एक परमानेंट प्लांट है। सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहेगा और ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का आपको नर्सरी में मिलता है। ये एक हाइब्रिड प्लांट रहता है तो इसमें भी आपको पानी कम ही डालना रहता है। देसी प्लांट इनका इजी ग्रो कर जाता है, लेकिन इसमें जल्दी से फंगस लगती है, तो आप इसे फंजीसाइड पाउडर डालकर सेफ रख सकते हो। इनके छोटे-छोटे बीजों से कटिंग से इजी तैयार कर सकते हो। पंद्रह से बीस दिन में सभी प्लांट में एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र ज़रूर से डाला करिए। नेक्स्ट है हमारा हमेलिया। हमेलिया जो प्लांट होता है ये भी ज़्यादातर हेज बनाने के काम में लिया जाता है। सड़कों किनारे आपने देखा होगा बहुत खड़े रहते हैं, तो आप कहीं से भी कटिंग लाकर इसकी लगा सकते हो। इसकी रेड कलर की ही पत्तियां रहती हैं और उन पर छोटे-छोटे रेड कलर के जो फूल निकलते हैं तो बहुत ही प्यारा सा ये प्लांट लगता है। अभी आपको नर्सरी में ईजी मिल जाएगा। मैंने इसको दस इंच के पॉट में लगाया है ताकि इसकी ग्रोथ और अच्छी हो सके। पूरा दिन की धूप में रखा हुआ है और इस प्लांट को मैं ओनली फोर्टी रुपीज़ का लेकर आई थी। मोगरा प्लांट, मोगरा के फूलों की खुशबू बहुत अच्छी होती है, सभी को पता है, और इसमें दो तीन तरह की आपको वैरायटी भी मिलती हैं। मोगरा का न्यू फूल हमेशा उसकी न्यू ब्रांच पर ही निकलता है, तो आप एक बार फूल आने के बाद उसे हमेशा प्रून कर दीजिए, कटिंग कर दीजिए हल्का हल्का ऊपर की साइड से, तो आपके प्लांट में ज़्यादा फूल खिलेंगे, ज़्यादा ब्रांचेज निकलेंगी, घना हो जाएगा प्लांट। थोड़ा बड़े पॉट में लगाइए, दस से बारह इंच के, पूरा दिन की धूप को बर्दाश्त कर लेता है। कटिंग से, एयर लेयरिंग से इजी तैयार होता है। फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ का आपको ये नर्सरी में मिल जाता है। डे लिली प्लांट, तो डे लिली प्लांट जो होता है ये भी एक परमानेंट प्लांट है। सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहता है एंड इसको बल्ब से तैयार किया जाता है। इसके फूल काफ़ी खूबसूरत रहते हैं। इसी के पास से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, तो आप उन्हीं को निकाल कर इस अपने न्यू न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो।
और ये आपको नर्सरी में 80 से 100 रुपीज़ का मिलेगा, क्योंकि इसकी बहुत सारी वैरायटी और फूलों के कलर भी अलग अलग रहते हैं। डेलीलीज को इसलिए बोला जाता है, इसके फूल हमेशा मॉर्निंग में ओपन होते हैं। मैरीगोल्ड या फिर गेंदा भी बोलते हैं, परमानेंट प्लांट रहता है, सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहता है। इसके सूखे हुए फूलों से, कटिंग से इजी तैयार हो जाता है एंड पूजा में चढ़ाने के लिए भी इसके फूल बहुत ज़्यादा यूज़ में लिए जाते हैं। इनको भी दो से तीन घंटे की अच्छी वाली धूप मिल जाए, आप ऐसी जगह रख दीजिए। इनमें फंगस जल्दी से लगती है तो आप फंजीसाइड पाउडर यूज़ कर सकते हो। एन पी के, डी ए पी इस तरीके के खाद अगर इन प्लांट में डलते हैं तो उससे इनको अच्छी फास्फोरस की मात्रा मिलती है, फ्लावरिंग अच्छी होती है। क्रोसेंड्रा प्लांट, क्रोसेंड्रा भी काफ़ी हार्डी एंड परमानेंट रहता है और ओनली आपको सिक्सटी रुपीज़ का ही ये नर्सरी में मिलता है। कटिंग से, सूखे हुए फूलों से, क्योंकि इनके फूलों के नीचे इसका बीज बनता है, बीजों से, कटिंग से, एयरिंग से आप इसको बहुत इजी तैयार कर सकते हो। हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। दो से तीन घंटे की अच्छी धूप मिल जाए ऐसी जगह आप रख दीजिए। कम से कम आठ इंच के पोट में लगाइए। इसके फूलों के कलर बहुत सारे आपको नर्सरी में देखने को मिलते हैं। परमानेंट प्लांट रहता है ये भी। नेक्स्ट हमारा चंपा, तो चंपा प्लूमेरिया बहुत सारे नामों से जाना जाता है। ये भी एक परमानेंट प्लांट रहता है, सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। बस सर्दी में जो इसके पत्तियां रहती हैं पुरानी वो गिर जाती हैं, नहीं तो ऐसे के ऐसे ही आपके गार्डन में रहेगा। मैंने इसको 10 से 15 इंच के पॉट में लगाया हुआ है, काफ़ी बड़े पॉट में इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी निकली है। इसके फूलों के कलर काफ़ी सारे आपको देखने को मिलते हैं। प्लूमेरिया जो है आपको 80 से 100 रुपीज़ के नर्सरी में मिलते हैं, लेकिन ये प्लांट सड़कों किनारे मंदिरों में बहुत खड़े रहते हैं, तो आप कहीं से भी एक कटिंग लाकर लगा सकते हो। नेक्स्ट हमारा अडेनियम। अडेनियम भी एक परमानेंट प्लांट है, सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। गर्मियों में इस पर फ्लावरिंग अच्छी होती है। इन प्लांट को बोनसाई बनाया जाता है, कटिंग से इजी तैयार होते हैं, बीजों से भी तैयार होते हैं। एंड ये प्लांट जो है आपको हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट होकर थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड तक नर्सरी में मिलते हैं, क्योंकि इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। फाइव हंड्रेड वन थाउजेंड तक भी आपको अडेनियम मिल सकते हैं। अडेनियम को तीन घंटे की अच्छी धूप मिल जाए ऐसी जगह रख दीजिए। आलमंडा प्लांट, आलमंडा की भी आपको दो तीन तरह की वैरायटी मिलती है। इसमें वाइन भी होती है, प्लांट भी होता है। एंड ये प्लांट मैं वन हंड्रेड फिफ्टी का लेकर आई थी। इसके सभी प्लांट आपको इसी रेंज में ज़्यादातर देखने को मिलते हैं और इनको भी आप पूरा दिन की धूप में रख सकते हो। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।